पिछली शताब्दी की शुरुवात में कमबस्चन इंजनों का आगमन हुआ, जिसने ओद्योगी करण को गदी दी। इसी ने हमारी इस आधोनिक दुनिया को बनाया है। लेकिन इस प्रगती ने जैव विविद्धा को भी बदल दिया। उर्जा के लिए हमारे लालज के परिणाम सोरूप फॉसिल फ्यूल्स की खपत में वृद्धी हुई। केवल 2021 में ही हमने लगभग 1,17,000 मेगा टन फॉसिल फ्यूल्स की खपत की है। 1970 से CO2 एमिशन्स में 90% की वृद्धी हुई है। इन में से फॉसल कंबश्चन और अध्योगिक प्रक्रियाओं का एमिशन्स में 78% का योगदान है। क्लाइमट चेंज में अकेले निर्मान खेत्र का योगदान 50% है। भारत में CO2 का तीसरा सबसे बड़ा एमिटर परिवान खेत्र है। हम दुनिया भर में एक अभूदपूर्व पारिस्थितिक प्रभाव का अनुभाव कर रहे हैं। जंगलों में आग, बवंडर, आंधी, मूसलाधार बारिश और बाढ, भयंकर सूखा और समुद्र का बढ़ता स्तर। आज दिल्ली सबसे अधिक प्रदूशित शहरों में से एक है। पर अभी भी सब कुछ खत्म नहीं हुआ। हम एक नाजुक संसार में रहते हैं और यह मदद के लिए हाथ पढ़ाने का समय है। Climate Smart Energy Solutions को अपनाना ही आगे का रास्ता है। Volvo में हम जानते हैं कि बिना धुएं और धुआनी प्रदूशन के बहतर प्रदर्शन दिया जा सकता है। हम 2030 तक काबन एमिशन्स को 50% तक कम कर देंगे। और 2040 तक 100% तक कम करने के हमारे काबन निउट्रालिटी के उद्देश्य को प्राप्त कर लेंगे। इस दृष्टिकोन की दिशा में काम करते हुए, वोल्वो ने पिछले एक दशक में सस्टेनबल ट्रांस्पोर्ट स्लूशन्स की एक विस्तरच श्रिंखला पेश की है। पदलाओ यहां शुरू होता है। वोल्वो कंस्ट्रक्शन एक्विपमेंट, एलेक्ट्रिक एक्सक्वेटर और वीलर लोडर में सबसे आगे है। एक निशब्द क्रांती का स्रिजन। वोल्वो के अटॉनमस औल एलेक्ट्रिक हॉलर्स सस्टेनबल सिलूशन्स में नए मानक स्थापित कर रहे हैं। हाल ही में हमने फॉसल फ्री स्टील से निर्मित पहला आर्टिकुलेटड हॉलर दिलिवर किया। इन प्रयासों का परिनाम रिन्यूबल एनर्जी आधारत ट्रांस्पोर्ट सिलूशन्स हैं। हमारी जिनमेडारी है कि हम हमारे आने वाली पीडियों के लिए एक बहतर और हरा भरा संसार छोड़ जाएं। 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 एक ऐसी दुनिया के निर्मान में शामिल हो जिसमें हम रहना चाहते हैं। Volvo Construction Equipment Building Tomorrow hareALD हम जाएं। भी तर sciences हेजाई